Hello students, NEET biology in brain channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम। और आज हम बात करेंगे cell the unit of life के अपने लेक्चर नंबर 16 के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है cilia and flagella. आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है cilia and flagella. इसके अंदर जो पहला सब टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो होगा cytoskeleton. Cytoskeleton क्या होता है? किसी सेल के अंदर, किसी सेल के अंदर हमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। वे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जैसे microfilaments होते हैं, intermediate filaments होते हैं और क्या होते हैं, microtubules होते हैं। उन्हें हम अगर साइटोप्लाज्म के साथ मिलाकर कंबाइंड करके जो बोलते हैं टर्म, वो होती है cytoskeleton. ये सपोर्ट एंड शेप प्रोवाइड करते हैं किसी सेल की। हम फिर बात करेंगे साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स कि जो ये microfilament और microtubules होते हैं, इनके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। नंबर थ्री टॉपिक पर हम क्या डिस्कस करेंगे वो होगा cilia and flagella. Cilia and flagella की हम स्ट्रक्चर को देखेंगे कि ये सीलिएटेड की जो फेलोपियन ट्यूब होती है वहाँ पर cilia हमें देखने को मिलते हैं। और flagella के बारे में हम बात करेंगे कि बैक्टीरिया का flagella और यूकैरियोट का flagella में क्या अंतर होता है। कि प्रोकैरियोटिक flagella के अंदर वो फ्लैजिलिन प्रोटीन का बना होता है, जो यूकैरियोट का flagella होता है वो फ्लैजिलिन प्रोटीन का बना होता है, वो ट्यूबुलिन सॉरी वो ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना होता है। और क्या होता है, जो यूकैरियोट का flagella होता है उसमें नाइन प्लस टू अरेंजमेंट देखने को मिलता है, उसके बारे में बात करेंगे। और नंबर चार टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे axoneme के बारे में। ये क्या होता है, cilia और cilia और flagella दोनों के अंदर ही हमें axoneme देखने को मिलता है। जब इसका ट्रांसवर्स सेक्शन हम काटते हैं तब हमें axoneme की स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। तो अब हम आज का लेक्चर अपना शुरू करते हैं, लेक्चर नंबर 16 आइए शुरू करते हैं। अब आज का अपना लेक्चर हम शुरू कर रहे हैं cytoskeleton. पहला हमारा टॉपिक है वो है cytoskeleton. जो cytoskeleton होता है वो animals and plant, animals and plants दोनों के अंदर हमें क्या होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। एनिमल्स एंड प्लांट सेल्स दोनों के अंदर क्या होता है, हमें सम थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हमें देखने को मिलती है। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर क्या होती है, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होती है microfilaments. जो ब्लू कलर वाले आपको धागे दिख सकते हैं, ये है microfilament. और क्या होते हैं, intermediate filaments. और कौन से फिलामेंट होते हैं, intermediate filaments. और जो रेड कलर के आपको जो थ्रेड्स दिख रहे हैं वो क्या है, microtubules है।
वे क्या है? Microtubules है। तो इन धागों को हम क्या बोलते हैं? जब इन्हें हम साइटोप्लाज्म को भी इंक्लूड कर लेते हैं कि जो microtubules होते हैं, microfilaments होते हैं एंड intermediate filament होते हैं प्लस साइटोप्लाज्म, इन्हें मिलाकर क्या बोलते हैं हम? cytoskeleton बोलते हैं। और क्या होता है, जो ये थ्रेड्स होते हैं, ये threads elongated and proteinaceous nature के होते हैं। कैसे होते हैं ये? इलोंगेटेड होते हैं और प्रोटीनियस नेचर के होते हैं। और इनका रोल क्या होता है? हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि इनका रोल क्या होता है। इनका रोल होता है कि ये शेप प्रोवाइड करते हैं और ये मोटिलिटी में भी हेल्प करते हैं, मीन्स इनको लोकोमोशन में ये हेल्प करते हैं। हमने क्या बताया आपको? और ये हमारी ये क्या है, कोई सेल है। ये किसका डायग्राम है? सेल का। इसके बाद हमको क्या देखने को मिल रही है? सेल मेम्ब्रेन देखने को मिल रही है। अंदर क्या देखने को मिल रहा है? न्यूक्लियस देखने को मिल रहा है। और इसके अंदर जो धागेनुमा स्ट्रक्चर है वो है microtubules, microfilaments and intermediate filaments. जब इसको हम साइटोप्लाज्म भी इसमें इंक्लूड करके बताते हैं तो उस टर्म को बोलते हैं हम cytoskeleton. अब बात करते हैं हम cytoskeleton एलिमेंट्स। हमारा जो दूसरा सब टॉपिक है वो है साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स। जो साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स है, हमने अभी आपको बताया वे तीन होते हैं। पहला होता है microfilaments, पहला होता है microfilaments, दूसरा होता है intermediate filaments और तीसरा है microtubules. तीसरा क्या है? Microtubules. जो microfilaments होते हैं, microfilaments एक एक्टिन फिलामेंट होते हैं। Microfilaments कैसे है? Actin filament. आपने class 11th में एनिमल फिजियो के अंदर जो लोकोमोशन एंड मूवमेंट है वहां पर इस एक्टिन फिलामेंट को आप डिटेल से पढ़ेंगे। ये क्या है? Actin filament. जो एक्टिन फिलामेंट होते हैं, जो आपको ये रेड रेड कलर के ऐसे ही देखने को मिल रहे हैं, ये दो है इसकी चेन, ये क्या है? Actin filament. ये क्या होते हैं? ये हेलिकल होते हैं। साइज 5 नैनोमीटर साइज इनका हमें देखने को मिलता है। कॉन्ट्रैक्टाइल होते हैं, ये हेल्प करते हैं अमीबॉइड मोमेंट के अंदर। अमीबॉइड मोमेंट के अंदर क्या होते हैं? ये हेल्प करते हैं। और कैसे होते हैं? ये सॉलिड होते हैं। Microfilament कैसे होते हैं? सॉलिड होते हैं। और जो intermediate filament है वे भी सॉलिड होते हैं।
बट जो ये होते हैं microtubules होते हैं, ये होलो होते हैं। ये कैसे होते हैं? होलो होते हैं। जो इनकी विड्थ होती है, इसकी एट टू टेन होता है इसका डायमीटर, इसकी कितनी होती है? सिक्स नैनोमीटर, और इसका ट्वेंटी फाइव नैनोमीटर होता है। इसका मतलब अगर इनका साइज नैनोमीटर के अंदर है, जो microfilament, intermediate filament, microtubules का साइज अगर नैनोमीटर में है, तो ये क्लियरली क्या इंडिकेट कर रहे हैं कि इनको हम देख सकते हैं केवल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से। ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही क्या हो सकते हैं, विजिबल हो सकते हैं, क्योंकि नैनोमीटर को हम सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में नहीं देख सकते हैं। जो intermediate filament होते हैं वे सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं टू न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जहां पर न्यूक्लियर पोर वगैरह लगे होते हैं वहां पर हमें intermediate filament देखने को मिलते हैं। अब आता है बात microtubules की। जो microtubules होते हैं वो अल्फा ट्यूबुलिन और बीटा ट्यूबुलिन, जो अल्फा ट्यूबुलिन बीटा ट्यूबुलिन जो होती है प्रोटीन, उन्हें मिलाकर के क्या बोलते हैं हम? प्रोटोफिलामेंट। जब प्रोटोफिलामेंट की तेरह चेन आपस में लगी होती है उसे बोलते हैं माइक microtubules. तो आपको ये लाइन कुछ भी समझ में नहीं आई होगी। अब इसको हम एक डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। अब बात करते हैं microtubules के बारे में। Microtubules आपको हम बताया था अभी alpha tubulin beta tubulin proteins. तो बनते कैसे हैं ये? हमारे पास अल्फा और बीटा ट्यूबुलिन प्रोटीन है। जो ग्रीन कलर की प्रोटीन देखने को मिल रही है वो है अल्फा ट्यूबुलिन, और जो ब्लू कलर की प्रोटीन्स है वो है beta tubulin. Alpha tubulin and beta tubulin. हमने इनको इस तरीके से अरेंज कर दिया है। ये अरेंजमेंट हमको देखने को मिल रहा है। इस अरेंजमेंट को कहते हैं हम प्रोटोफिलामेंट। इसे क्या कह रहे हैं हम? प्रोटोफिलामेंट। जब इन प्रोटोफिलामेंट की ऐसी ही तेरह चेन्स, मतलब तेरह बार इस तरीके से हम इनको रिपीट करते हैं, one two three four five six, इस तरीके से तेरह बार करते हैं हम इनको रिपीट करते हैं, तो तब जाकर के जो स्ट्रक्चर बनती है, मैंने आपको तीन ही बना करके दिखाए हैं, इस तरीके की तेरह लाइंस प्रोटोफिलामेंट की हम इनको अरेंज करते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम? जो स्ट्रक्चर बनती है ये ट्वेल्व नहीं थर्टीन प्रोटोफिलामेंट जो होते हैं, मीन्स तेरह बार ये रिपीटेशन हमको देखने को मिलता है, और बारह ये प्रोटोफिलामेंट होते हैं। बारह क्या होते हैं? ये प्रोटोफिलामेंट होते हैं।
बारह प्रोटोफिलामेंट ये होते हैं, तेरह बार ऐसे देखने को हमें मिलती है, तेरह बार प्रोटोफिलामेंट को ऐसे हम थर्टीन टाइम अरेंज करते हैं। तो इसे क्या बोलते हैं हम, इसे क्या बोलते हैं हम, माइक्रोट्यूब्यूल, इसे बोलते हैं माइक्रोट्यूब्यूल्स। और जो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर दिखाई गई है, ये इसका ट्रांसवर्स सेक्शन दिखाया गया है। मीन्स अगर हम इसको ऐसे कट करें, ऐसे कट करें तो हमें ये वाली स्ट्रक्चर फिर देखने को मिलती है। अगर हम यहाँ पर कट कर देते हैं, एज्यूम करो यहाँ से हमने कट किया, तो ग्रीन वाली स्ट्रक्चर हमें यहाँ पर ही देखने को मिल रही है, इसका एक एंड, और दूसरे एंड पर हमने ये वाला एंड इसको मान सकते हो, इसके ऊपर रहा होगा ब्लू कलर, तो दूसरे एंड पर हमें ब्लू वाला कलर देखने को मिल रहा है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा क्या होता है माइक्रोट्यूब्यूल्स में। अल्फा एंड बीटा ट्यूबुलिन हमको प्रोटीन देखने को मिलती है। जब इन्हें हम इस तरीके से अरेंज करते हैं, इसे क्या बोलते हैं हम, प्रोटोफिलामेंट। जब प्रोटोफिलामेंट को तेरह रिपीटेशंस हम करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं हम, एक माइक्रोट्यूब्यूल्स इससे बनता है। जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं इनके अरेंजमेंट से हम डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर बना सकते हैं। जो माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं इनके अरेंजमेंट से हम डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर बना सकते हैं। जैसे इसके अरेंजमेंट से हम बना सकते हैं cilia, इसके अरेंजमेंट से बना सकते हैं हम flagella, और क्या बना सकते हैं हम, और बना सकते हैं हम centrosome, centriole and basal body. जो हमारे पास माइक्रोट्यूब्यूल्स है इनके अरेंजमेंट से हम cilia, flagella, centrosome, centrosome, centriole and basal body बना सकते हैं। अब सबसे पहले माइक्रोट्यूब्यूल से cilia कैसे बनता है, flagella कैसे बनता है, हमारे लेक्चर का मेन मोटिव ये है कि हम माइक्रोट्यूब्यूल से cilia and flagella कैसे बनाते हैं। और उसके बाद हमारा काम है कि cilia flagella के अंदर जो axoneme core देखने को मिलती है उसका हम ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके देखेंगे। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं cilia and flagella के बारे में। cilia and flagella, जो cilia होते हैं वो केवल और केवल यूकेरियोट्स के अंदर देखने को मिलते हैं। कहाँ देखने को मिलते हैं? Found only in eukaryotes.
इन यूनिसेलुलर के अंदर, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स के अंदर ये पैरामीशियम के अंदर देखने को मिलते हैं। और जो मल्टी सेलुलर होता है, जो मल्टी सेलुलर होते हैं उसके अंदर हमें ये फैलोपियन ट्यूब, ब्रोंकियोल्स के अंदर देखने को मिलते हैं। जो सीलिएटेड कोलुमनार एपिथेलियम का डायग्राम दिया है, इसके सरफेस पर हमें क्या देखने को मिल रहे हैं? cilia देखने को मिल रहे हैं। क्या देखने को मिल रहे हैं? cilia देखने को मिल रहे हैं। इनका रोल क्या होता है? एक्ट लाइक ओर। इनका ये किस तरीके से काम करते हैं? ये एक ओर की तरीके से काम करते हैं। और क्या होता है? एक और होता है नाव का चप्पू, जिस तरीके से वो काम करता है इस तरीके से ये भी काम करते हैं। It can move cells and medium in coordinated way. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये cilia जो होते हैं ये सेल और मीडियम को, सेल को और मीडियम को कोऑर्डिनेटेड वे में क्या करा सकते हैं? मूव करा सकते हैं। ये केवल अगर हम बात करें ये सेल, ये पूरी की पूरी सेल को भी मूव करा सकते हैं और इसके अंदर जो मीडियम है ये उसे भी मूव करा सकते हैं और दोनों को साइमल्टेनियसली भी मूव करा सकते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि इसके अंदर का जो मीडियम है और जो पूरी कंप्लीट सेल है ये उसको मूव करा सकते हैं। और जो flagella होता है, flagella हमें यूकैरियोट और प्रोकैरियोट दोनों के अंदर देखने को मिलता है। यूकैरियोट एंड प्रोकैरियोट दोनों के अंदर देखने को मिलता है, बट दोनों के flagella डिफरेंट होते हैं, but both flagella are different. ये क्या करते हैं और इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, यहाँ से क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि जो cilia होते हैं उसमें हम सेल एंड मीडियम दोनों को मूव करा सकते हैं, बट flagella के अंदर केवल और केवल हम सेल को ही केवल मूव करा सकते हैं, flagella को मूव वहां पर हम मीडियम को मूव नहीं करा सकते। और जो प्रोकैरियोट का flagella होता है वो फ्लैजिलिन प्रोटीन का बना होता है। किसका होता है? फ्लैजिलिन प्रोटीन का बना होता है। बट जो यूकैरियोट का, जो यूकैरियोट का flagella होता है वो ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना होता है। और एक इंपॉर्टेंट बात और, जो यूकैरियोट का flagella होता है उसके अंदर नाइन प्लस टू अरेंजमेंट हमको देखने को मिलता है, बट जो प्रोकैरियोट का flagella होता है वहां पर हमें नाइन प्लस टू अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता है। जो cilia and flagella होते हैं, बोथ cilia and flagella के अंदर हमें एक कॉमन स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, वो होती है, क्या होती है? Membrane present in lipid bilayer. ये जो cilia and flagella जो निकलते हैं ये एक्सटेंशन होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से निकलते हैं cilia and flagella. जो cilia and flagella होते हैं ये एक्सटेंशन होते हैं ऑफ सेल मेम्ब्रेन के। किसके? ये किससे निकलते हैं? सेल मेम्ब्रेन से निकलते हैं। मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है लिपिड बाइलेयर की। Axoneme it is made up of microtubules. जो axoneme होता है इसके अंदर क्या होता है? cilia and flagella दोनों के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है? axoneme core देखने को मिलता है। ये axoneme core क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं। इधर पैरामीशियम का डायग्राम दिया है, ये क्या है, हमें cilia देखने को मिल रहे हैं। हमारे पास स्पर्म का एक डायग्राम दिया गया है। इस स्पर्म के डायग्राम में जो इसका टेल वाला पोर्शन है, यहाँ पर आपको जो स्ट्रक्चर देखने को मिल रही है वो क्या है? axoneme. इसको हम ऐसे ट्रांसवर्स सेक्शन में अगर हम काट कर देखते हैं, इसे ऐसे अगर हम कट करके इसमें कट लगा करके ऐसे देखते हैं, इसका क्या है? ट्रांसवर्स सेक्शन काट करके हम देख रहे हैं। अब इसके बारे में हम बात करते हैं axoneme की। जो axoneme होता है, axoneme is covered by plasma membrane in both cilia and flagella. जो axoneme होता है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कवर होता है। हमारे पास जो axoneme की ये स्ट्रक्चर दी है, हमने इसका ट्रांसवर्स सेक्शन के काट कर देख रहे हैं, ये कैसा है? ट्रांसवर्स सेक्शन की, वह कैसा था वो, वो जो axoneme ऐसा था उसका ये सामने वाला पोर्शन हम काट करके देख रहे हैं। तो हम क्या पाते हैं इसके अंदर कि ये flagella और cilia दोनों के अंदर देखने को मिलता है। और इसकी आउटर कवरिंग क्या होती है axoneme की, जो अंदर इसके ऐसा axoneme हमें देखने को मिल रहा है, इसकी आउटर कवरिंग होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और क्या देखने को मिलता है axoneme के अंदर? Number of microtubules running in the parallel axis. इसके अंदर क्या होते हैं, ऐसे microtubules हमें देखने को मिलते हैं। क्या होते हैं? microtubules देखने को मिलते हैं। और क्या होता है, 9 doublet हमें देखने को मिलते हैं peripheral and 2 singlet in central. हमें इसके बाहर axoneme के जैसे हमने इसको काट करके देखा, इसको हमने काट करके देखा तो हमें एक ऐसी स्ट्रक्चर दिखाई दी। ये इसको जूम करके हम यहाँ पर देख रहे हैं, क्या दिख रहा है, जो ब्लू कलर की जो स्ट्रक्चर्स हैं, ये क्या है? ये अल्फा एंड बीटा ट्यूबुलिन है। जो हमने आपको अल्फा बीटा ट्यूबुलिन बताई थी, अल्फा बीटा ट्यूबुलिन से क्या बनता है? अल्फा बीटा ट्यूबुलिन से क्या बनता है? वो बनता है माइक्रो ट्यूब्यूल्स। और ये उस माइक्रो ट्यूब्यूल्स क्या ही ऐसे हमें इसके अंदर ये पूरी की पूरी क्या है, पूरी की पूरी रोड है ये। हमें तो केवल इसका ये ऊपर वाला ये वाला स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं, पीछे तो इसकी अल्फा बीटा ट्यूबुलिन की पूरी रोड जा रही है। पीछे क्या है, पूरी की पूरी रोड है। हम रोड का ऊपर वाला हिस्सा देख रहे हैं। रोड का क्या देख रहे हैं हम, ऊपर वाला हिस्सा केवल और केवल देख रहे हैं। ये क्या है, alpha and beta tubulin structure है। और क्या होते हैं, नाइन होती है, नाइन डुप्लेट होती है पेरिफेरल पर। ये क्या है, नाइन डुप्लेट है। अल्फा बीटा ट्यूबुलिन की नाइन रोड हमें देखने को ऐसे ही मिल रही है। कितनी रोड हमें देखने को मिल रही है अल्फा बीटा ट्यूबुलिन की? नाइन रोड देखने को मिल रही है। कहाँ पर? पेरीफेरी पर। और बीच में दो रोड हमें देखने को मिल रही है singlet, इनको बोलते हैं हम singlet. ये सेंट्रल में दो singlet हमें देखने को मिलते हैं, दो रोड हमें बीच में देखने को मिल रही है अल्फा बीटा ट्यूबुलिन। और क्या होता है, अल्फा बीटा ट्यूबुलिन तो बाहर देखने को मिलती है, अंदर हमें दो singlet देखने को मिलते हैं सेंट्रल में। जो doublet होते हैं are connected by the inter doublet bridge. जो ये doublet होते हैं, ये बाहर हमें अल्फा बीटा ट्यूबुलिन जो देखने को मिल रहे हैं, ये किससे कनेक्टेड है? ये कनेक्टेड है, ये किससे कनेक्टेड है? जो आपको ब्लू कलर का देखने को मिल रहा है, ये कनेक्टेड है इंटर डुप्लेट ब्रिज से। इसको क्या बोलते हैं हम? Inter doublet bridge. ये क्या है? Inter doublet bridge. और क्या होता है इसमें, जो axoneme होता है, central tubule are connected by bridges enclosed by central sheath. जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स होते हैं, ये क्या है, सेंट्रल ट्यूब्यूल्स, ये किससे कनेक्टेड है? ये ब्रिज से कनेक्टेड है, इसको बोलते हैं हम ब्रिज। और क्या होता है इसके बाहर जो सेंट्रल सी, इसके में जो सेंट्रल, जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स होते हैं, ये क्या है, सेंट्रल microtubules है, इनके बाहर हमें क्या देखने को मिलती है, सेंट्रल सीथ बोलते हैं। इन सेंट्रल सीथ से हमें radial spokes, एक एक radial spoke यहाँ पर कनेक्ट होता है doublet के साथ में। Doublet के साथ में क्या है, central sheath connect with doublet by radial spoke, तो इसलिए radial spoke की संख्या कितनी हो जाएगी, नाइन radial spoke की संख्या हो जाएगी। बाहर प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और इसमें क्या होती है, एक nexin protein भी देखने को मिलती है। ये क्या है, इसमें क्या है, यहाँ पर वो देखने को जो मिल रही है वो है nexin protein, और इसके अंदर हमें आउटर आर्म और इनर आर्म भी देखने को मिलते हैं। आउटर और इनर आर्म दोनों हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर हमारा ये वाला जो टॉपिक है सीलिया एंड फ्लेजिला वाला, ये समाप्त होता है। अगले लेक्चर में हम सेंट्रोसोम और सेंट्रियोल के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो थैंक यू बच्चों, मेहनत करते रहिए, all the very best. Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में।